भारत का एक ऐसा मंदिर जिसे आज तक सत्रह बार लूटा गया और छह बार तोड़ा गया, लेकिन हर बार यह मंदिर अपने अस्तित्व को बचा के फिर से खड़ा होने में कामयाब रहा। कौन सा है ये मंदिर और क्या है इसके पीछे का इतिहास, चलिए जानते हैं। गुजरात के सौराष्ट्र में मौजूद प्रसिद्ध सोमनाथ मंदिर शाश्वत तीर्थ स्थानों में से एक है। चार हज़ार साल पुराने इस मंदिर का निर्माण किसने करवाया इसका तो पता नहीं चल पाया है, लेकिन पुरानी कथाओं के अनुसार चंद्रदेव ने भगवान शिव की पूजा करने के लिए इस मंदिर का निर्माण करवाया था। इस मंदिर की खास बात है मंदिर परिसर में मौजूद बाण स्तंभ। ऐसा कहा जाता है कि एक दिशा दर्शक स्तंभ है जिस पर समुद्र की ओर दिशा दर्शक बाण लगाया गया है। साथ ही स्तंभ पर लिखा हुआ है आ समुद्रांत दक्षिण ध्रुव पर्यंत अबाधित ज्योतिर्मार्ग, जिसका मतलब है समुद्र के इस बिंदु से यानी कि सोमनाथ मंदिर से दक्षिण ध्रुव यानी कि साउथ पोल तक सीधी रेखा में कोई भी पहाड़ या फिर जमीन नहीं है। और अगर आप मैप देखेंगे तो ये सच भी है, लेकिन यहां सोचने वाली बात यह है कि आज से हजारों साल पहले बिना किसी एडवांस टेक्नोलॉजी के उन लोगों को इसके बारे में कैसे पता चल पाया, ये आज तक भी एक रहस्य।